नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग एएनएम संघ के जो निर्णय है उन पर हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का क्या प्रतिक्रिया होने वाले हैं, उन सारी अपडेट के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। जैसे कि यदि हम बात करें तो BTSC ANM की जो बहालियाँ है वो आए दिन, यदि हम बहाली का प्रोसेस की बात करें तो वो और फंसता जा रहा है। जैसे कि एक के बाद एक केस होते जा रहे हैं। ऐसे में एएनएम संघ ने एक नया कदम उठाया है जो कि हमारे मुख्यमंत्री जी तक ये बात पहुंचाए हैं, जिसमें कि बहाली के जो प्रक्रिया धीमी है उनको बहाली प्रक्रिया को पूरा करने के लिए मुख्यमंत्री जी से गुहार किया है। तो क्या कुछ हमारे सीएम सर के द्वारा प्रतिक्रिया होने वाली है, वो सारी अपडेट हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सारी जानकारियाँ इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो जैसे कि यदि हम बात करें तो सीएम सर के पास जो पत्र लिखा गया था, जैसे कि ये पत्र लिखे गए हैं जो कि इसकी हम बात करें तो कल के डेट में ये पत्र लिखा गया है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चौदह तीन दो हज़ार चौबीस मतलब कि चौदह मार्च को ये पत्र लिखा गया है जो कि हमारे सीएम सर के पास लिखे गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवा में माननीय मुख्यमंत्री बिहार पटना। तो इसमें आ, आप लोगों का जो बहाली है BTSC ANM 10709 उनके बारे में जो कि केस को लेकर जो अभी आ, मुद्दा फंसा हुआ है C W J C number और एल पी ए नंबर को लेकर, क्योंकि एलपीए केस दर्ज किया गया है। आप लोग ने C W J C number जो केस किए थे उसमें जीत दर्ज के बाद आयोग ने LPA case high court में दर्ज किया है। तो इसी को लेकर, क्योंकि अगर इस प्रक्रिया से होते हैं तो पता है सब जितने भी एएनएम बहने हैं कि इसमें समय लगेंगे, क्योंकि आयोग एलपीए दर्ज इसलिए किया है कि आयोग चाह रही है कि जिस तरीके से हम प्रक्रिया का प्रोसेस किए हैं, बहाली का प्रोसेस आधी प्रक्रिया किए हैं, बहाली का जो आगे का प्रोसेस है वो भी उस आधार पर किया जाए। लेकिन आ, कुछ एएनएम बहने चाह रही है कि हमारे जो पुराने नियमावली है उनके आधार पर ही होनी चाहिए, और इन्हीं को लेकर केस में भी जीत दर्ज किया भी था और उन्हीं को लेकर ये पत्र भी लिखा गया है जो कि आप देख सकते हैं, आ, जो आ, एक संघ के द्वारा लिखे गए, इसमें सारा कुछ इसमें आपको डिटेल्स में दिया गया है। और इस पे लेकर यदि इस सीएम सर की हम बात करें तो अभी इस पर मुख्यमंत्री जी का कोई प्रतिक्रिया अभी नहीं दिया गया है। अगर आ इसके द्वारा मुख्यमंत्री सर के द्वारा इस पर कोई निर्णय लिए जाते हैं या कोई इस पर प्रतिक्रिया दिए जाते हैं तो वो सारी सूचनाएँ हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। लेकिन इतना है कि सीएम तक ये बात पहुंच चुके हैं तो आप सबके लिए अच्छी बात है, क्योंकि अब खुद इस पर सीएम सर भी निगरानी रखेंगे और जो स्टूडेंट के हित के लिए होंगे उसे डिसाइड करेंगे।
और वैसे हम यदि बात करें तो अगर आ, स, आ, आयोग चाहेंगे, सरकार चाहेंगे तो केस वापस भी ले सकता है, क्योंकि स्टूडेंट ने केस तो जीत दर्ज कर लिया है। तो आगे की आ, क्या कुछ होंगे इसमें वही सारा कुछ दिया गया है, जैसे कि आपको हमने बता भी रखे हैं। C W J C number में जो जीत दर्ज किया गया है उसकी सारी बातें यहाँ पर दिया गया है। फिर भी इस तरीके से क्यों क्यों मतलब कि आयोग ने रुख किया है हाईकोर्ट का, इसी को लेकर ये सारा कुछ इसमें दिया गया है और सीएम सर के पास ये पत्र लिखा गया है। तो इसमें थोड़ा सा इसमें भी समय लगेगा, ऐसा नहीं है कि आज आप पत्र लिखे और दो दिन में आपका इसका रिप्लाई आ जाएगा, क्योंकि सीएम सर के पास ऐसे बहुत सारे पत्र जाते हैं तो उसमें थोड़ा सा समय लगेंगे। और उस पर अगर सीएम सर इसको खुद आ, देखते हैं तो उसके बाद उस पर क्या निर्णय लेते हैं वो आप लोगों को पब्लिशली पता चल जाएगा। और जैसे आएंगे तो उसकी रिगार्डिंग सूचनाएँ तो वो सारी अपडेट हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। और वही यदि हम बात करें तो न्यू बहाली भी सरकार बहुत जल्द दे रही है, जिसका जो कि डिटेल्स है, जो कि सीट का जो आवंटन हुआ है वो सारा स्वीकृति जो मिली है सीट का उसको रिलीज भी कर दिया गया है। तो आप लोग अपनी पढ़ाई पर ज़रूर फोकस करें, क्योंकि उसी से आपकी सिलेक्शन होने वाली है।